नमस्कार, मैं हूँ आपकी हिंदी शिक्षिका श्रीमती RANJANA SINGH। विषय हिंदी, कक्षा आठवीं, दूसरी इकाई से पाठ दो, दो लघु कथाएँ। इसके लेखक हैं हरि जोशी जी। प्रस्तुत लघु कथाओं में कथाकार हरि जोशी ने नैतिक गुणों को ग्रहण करने की प्रेरणा दी है। हमारी पहली कहानी का नाम है नींव। इसमें एक सरकारी अधिकारी के भ्रष्ट आचरण के दुष्परिणाम को दिखाया गया है। अपनी रिश्वत लेने की आदत के कारण उसे दंडित किया गया। हमारी कहानी इस प्रकार से शुरू होती है। बहुमंजिला इमारत की दीवार नींव से उठ रही थी। ठेकेदार नया था। भयभीत सा वह एक तगारी सीमेंट और पाँच तगारी रेत के मसाले से ईंटों की जुड़ाई करवा रहा था। अगले दिन अधिकारी महोदय आए। उन्होंने काम के प्रति घोर असंतोष व्यक्त किया। महोदय बोले, ऐसा काम करना हो तो कहीं और जाइए। बच्चों, तगारी का अर्थ होता है बड़ा तसला, असंतोष का अर्थ होता है नाराजगी और घोर का अर्थ होता है बहुत अधिक भयंकर। अगले दिन सशंकित नए ठेकेदार ने एक तगारी सीमेंट और तीन तगारी रेत के मसालों से ईंटों की जुड़ाई की। संबंधित अधिकारी आए। उन्होंने नींव की दीवार पर एक निगाह डाली और गर्म हो गए। गर्म हो गए मुहावरा शब्द है, इसका अर्थ होता है क्रोधित होना। इस बार ठेकेदार को अंतिम चेतावनी दी। इस बार ठेकेदार को अंतिम चेतावनी दी, यदि कल तक काम में पर्याप्त सुधार नहीं किया गया तो काम बंद करवा दिया जाएगा। जब नए ठेकेदार की समझ में बात नहीं आई तो उसने एक अनुभवी ठेकेदार से इस समस्या पर उसकी सलाह चाही। अनुभवी ठेकेदार ने बताया कि ये महोदय रिश्वत चाहते हैं, इसीलिए काम में कमी बता रहे हैं। नया ठेकेदार ईमानदार था, वह रिश्वत देने लेने को अपराध समझता था। बच्चों, रिश्वत का अर्थ होता है घूस और भ्रष्ट का अर्थ होता है निंदनीय आचरण वाला। उसने भ्रष्ट अधिकारी को पाठ पढ़ाने का निश्चय कर लिया। अगले दिन अधिकारी महोदय निरीक्षण करने आए। ठेकेदार ने उन्हें रुपयों से भरा लिफाफा पकड़ा दिया। अधिकारी प्रसन्न होकर जैसे ही जाने लगे वैसे ही एकाएक वहां उच्च अधिकारी आ गए। अधिकारी महोदय रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़े गए।
बच्चों, रंगे हाथ पकड़ना भी एक मुहावरा शब्द है, जिसका अर्थ होता है अपराध करते हुए प्रत्यक्ष पकड़ना। वस्तुतः रात में ही ईमानदार ठेकेदार ने अधिकारी महोदय के खिलाफ उच्च अधिकारी के पास शिकायत कर दी थी। उच्च अधिकारी ईमानदार थे। उन्होंने कहा, कुछ एक भ्रष्ट अधिकारियों के कारण ही पूरा प्रशासन बदनाम होता है। उन्होंने भ्रष्ट अधिकारी को दंड दिलवाने का निर्णय ले लिया। सच ही कहा है, बुरे काम का बुरा नतीजा। अर्थात हमें बुरे काम का फल बुरा ही मिलेगा, अतः बुरे काम नहीं करने चाहिए। ठेकेदार और उच्च अधिकारी की ईमानदारी का समाचार चारों तरफ़ फैल गया। उनका सार्वजनिक समारोह में सम्मान किया गया। बच्चों, हमें हमेशा सत्य के मार्ग पर चलना चाहिए। मेरे प्यारे बच्चों, ईमानदारी मनुष्य का विशेष गुण है। यह व्यक्ति को परेशानियों से मुक्त और निडर बनाती है। यह व्यक्ति को अच्छाई के मार्ग पर ले जाती है, जिससे उसे वास्तविक आनंद और खुशी मिलती है। ईमानदारी को सर्वश्रेष्ठ नीति माना जाता है। हालाँकि इसका पालन करना आसान नहीं होता। ईमानदारी जीवन में बुरी से बुरी स्थिति का सामना पूरे आत्मविश्वास और साहस से करने में सक्षम बनाती है। यह रिश्तों में विश्वास का निर्माण करती है। ईमानदारी भ्रष्टाचार को हटाने की क्षमता रखती है। सभी पहलुओं पर ईमानदारी होना बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि यह जीवन भर सकारात्मक योगदान देता है।
बच्चों, हमारी दूसरी कहानी का नाम है जीभ का वर्चस्व। इस कहानी में दांतों और जीभ के वार्तालाप के माध्यम से लेखक ने विनम्रता के महत्व को दर्शाया है। घमंड और कठोरता प्रत्येक स्थान पर अप्रिय और हानिप्रद होती है। अतः हमें अपने आचरण में विनम्र होना चाहिए।
हमारी कहानी इस प्रकार से है। पंक्तिबद्ध और एकजुट रहने के कारण दांत बहुत दुस्साहसी हो गए थे। पंक्तिबद्ध का अर्थ है पंक्ति में बंधे हुए, एक लाइन। एकजुट का अर्थ होता है एक साथ रहना। एक दिन वे गर्व में चूर होकर जिह्वा से बोले, हम बत्तीस घनिष्ठ मित्र हैं, एक से एक मज़बूत। तू ठहरी अकेली, चाहे तो तुझे बाहर ही न निकाल दें। जिह्वा ने पहली बार ऐसा कलुषित विचार सुना था। कलुषित का अर्थ है अपवित्र।
वह हंसकर बोली, ऊपर से एकदम सफ़ेद और स्वच्छ हो, पर मन से बड़े कपटी हो। कपटी का अर्थ होता है धोखा देने वाला। ऊपर से स्वच्छ और अंदर से काले घोषित करने वाली जीभ, वाचालता छोड़, अपनी औकात में रह। वाचालता का अर्थ होता है बात करने में निपुणता। औकात में रहना एक मुहावरा है जिसका अर्थ होता है शक्ति के अनुसार चलना। हम तुझे चबा सकते हैं, यह मत भूल कि तू हमारी कृपा पर ही राज कर रही है, दांतों ने किटकिटा कर कहा। जीभ ने नम्रता बनाए रखी, किंतु उत्तर दिया। बच्चों, दांत किटकिटाना भी एक मुहावरा शब्द है जिसका अर्थ होता है क्रोध में दांत पीसना। दूसरों को चबा जाने की ललक रखने वाले बहुत जल्दी टूटते भी हैं, सामने वाले तो और जल्दी गिर जाते हैं। तुम लोग अवसरवादी हो। अवसरवादी का अर्थ होता है मतलबी। मनुष्य का साथ तभी तक देते हो जब तक वह जवान रहता है, वृद्धावस्था में उसे असहाय छोड़कर चल देते हो। शक्तिशाली दांत भी आखिर अपनी हार क्यों मानने लगे? बोले, हमारी जड़ें बहुत गहरी हैं। हमारे कड़े और नुकीलेपन के कारण बड़े बड़े हमसे थर्राते हैं। थर्राना का अर्थ होता है भय से कांपना। जिह्वा ने विवेकपूर्ण उत्तर दिया। विवेकपूर्ण का अर्थ होता है बुद्धिमानी से। तुम्हारे नुकीले या कड़ेपन का कार्यक्षेत्र मुंह के भीतर तक सीमित है। विनम्रता से कहती हूँ कि मुझमें पूरी दुनिया को प्रभावित करने और झुकाने की क्षमता है। दांतों ने पुनः धमकी दी, हम सब मिलकर तुझे घेरे खड़े हैं, कब तक हमसे बचेगी? जीभ ने दांतों के घमंड को चूर करते हुए चेतावनी दी, डॉक्टर को बुलाऊं? दंत चिकित्सक एक एक को बाहर कर देगा। मुझे तो छुएगा भी नहीं और तुम सब बाहर दिखाई दोगे। घमंडी दांत अब निरुत्तर थे। निरुत्तर का अर्थ होता है जिसके पास उत्तर न हो। उन्हें कविता की यह पंक्ति याद आ गई, किसी को पसंद नहीं शक्ति बयान में, तभी तो दी नहीं हड्डी जबान में। घमंडी दांतों ने आखिर जीभ का लोहा मान लिया। लोहा मान लिया भी एक मुहावरा शब्द है जिसका अर्थ होता है श्रेष्ठता को स्वीकार करना। बच्चों, आप सभी को पता है घमंड मनुष्य का शत्रु है।
ईश्वर ने हर व्यक्ति को कोई न कोई हुनर देकर पृथ्वी पर भेजा है। किसी के पास अधिक पैसा होता है तो किसी के पास कोई हुनर होता है। हमारे पास जो भी हुनर है, हमें उसे लोगों में बांटना चाहिए। अगर आप गणित में अच्छे हैं तो गणित में कमज़ोर विद्यार्थी की मदद कर सकते हैं। अपने ज्ञान को बांटना चाहिए, न कि उस पर घमंड करना। घमंडी व्यक्ति अपनी काबिलियत पर रूप रंग, धन दौलत या अपने पद की वजह से स्वयं को दूसरों से बड़ा समझता है। घमंड एक ऐसी बुराई है जो मनुष्य के अंदर की हज़ारों अच्छाइयों को दबा देती है। घमंडी मनुष्य अपने आप को श्रेष्ठ और दूसरों को हीन समझने लगता है। उसके भीतर का घमंड उसे कोई भी कार्य सहजता से नहीं करने देता। घमंडी कभी न कभी मुँह के बल गिरता है। उसका घमंड उसे एक दिन सबके सामने शर्मिंदा कर बैठता है। घमंड मनुष्य के शत्रु के समान है, जो सदैव उसके लिए विनाश का मार्ग बनाता है।
बच्चों, आपके लिए गृह कार्य है, हिंदी पुस्तिका में लिखना है। कठिन शब्दों के अर्थ लिखना है, मुहावरों को अपने वाक्य में प्रयोग करना है। सूचना के अनुसार कृतियाँ करो। इन प्रश्नों का उत्तर लिखना है। विधानों के सामने सही अथवा गलत का निशान लगाना है। उचित जोड़ियाँ मिलाना है। निम्नलिखित शब्दों के आधार पर मुहावरे लिखकर उनका अपने वाक्यों में प्रयोग करना है। जल के अपव्यय की रोकथाम संबंधी चित्रकला प्रदर्शनी का आकर्षक विज्ञापन तैयार करना है।
धन्यवाद।